आजकल गोरपूर में बच्चा चोरी के अफवाथ हमने का नाम नहीं ले रहा है। बेली पार थाना छेत्र में बच्चा चोरी के आरोपी में भीड ने एक महिला की जम कर पिटाई कर दी। वहीं मौके पर पहुँचे पुलिस आरोपी महिला को अपने साथ लेकर थाने कई बताया जा रहा है कि महिला विशिप्त लग रही थी हाला कि पुलिस ने महिला से पुछताश की मामला बेली पार थाना छेत्र के बसमा गाओं का है जहां ग्रामीडों ने सुमार की रात एक मह महिला को बच्ची चोरी करने के आरोप में बुरी तरह पीटा था सूचना पर मौके पर पहुँचे पुलिस आरोपी महिला को थानेला कर पुछताश कर रही है बताया जा रहा है कि गाओं में मंदर के पास कुछ बच्चे खेल रहे थे इस बीच एक बुदर महिला प्लास् पुलिस आरोपी महिला को अपने साथ लेकर थाने चली गए इस मामले में स्पी साथ विपिल कुमार शिरवास्तों का कहना है कि दरसल विशिप्त महिला को बच्चा चूरी के आरोप में ग्रामीरों ने पीट दिया है इसके साथ ही स्पी साथ ने कहा कि थानेदार सभी थान इस तरह के आज कल सोचल मीडिया पर बहुत ही अफ़ाओ फैलाए जा रहे हैं जो कि गोरकपुर में या साउथ चेत्र में ऐसा कोई अभी गैंग और इस तरह की कोई पुस्ट कोई सूचना नहीं है कहीं एक मैला वह बिच्छिप्ट टाइप की मैला थी जो कई दिनों से वहीं पर चार पानी बुज़र गया वहार मंदिर पर आसपास रहती थी वह चलते चलते इधर अगल वगल घूमती थी पागल टाइप की है तो वह मैला को कल पुलिस ले आतीश ने जारा थे आई ती उससे पूस्त आच की गई ऐसा भी नहीं हो ब्च्चा चोर और पूई उसका कामने तरह से उसे और лож चानवीन की जाएगी Jahr कि रहने मुट पता रही है को मैं वुह सब्सक्ते के लिए अफवा फैल रही है इंसे बचने के लिए हम ने सभी थाना प्रवारियों को उनके हलका इंचार्जों को और कांस्टेबूल तक को सबको बतायाएं कि गाउं गाउं जाके इसको प्रचार-प्रचार करें कि ऐसा कोई गैंग नहीं आया है जो बच्चा चोरी कर रहा हो अगर इस तरह कोई पुष्ट सूचना है तो अपने हाथ पुलिस को सूचना दे पुलिस कारवाई करेगी और जो सह कि योगा उसकांतर कर वाई की जाएगी